Hello everyone, I am Ridhiran, you watching sky is the limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। देखिए, weekly activity report के बारे में आप लोगों को बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। क्या ये मैंडेटरी है आप लोगों को फिलअप करने का, ये भी आज मैं बताऊंगा। एंड आपको कैसे अगर कुछ गलती हो गया आप बोल सकते हैं फिलअप करने के टाइम, तो कैसे आप वो ठीक कर सकते हैं, कैसे आप weekly activity report delete कर सकते हैं, वो भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको यूनिवर्सिटी रिलेटेड कोई भी अपडेट मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो आप देख सकते हैं हम लोग अभी जहाँ पे हैं वो है makaut का ऑफिशियल वेबसाइट makaut exam dot net. इसमें इजीली आपको क्या करना है, मेंबर्स एरिया में जाना है। फिर इजीली आपको यहाँ से स्टूडेंट कॉर्नर में जाके आपका इजीली आईडी एंड पासवर्ड देके आपको सबमिट करना है। उसके बाद आपको इजीली क्या करना है, ये वाला पेज में आप पहुंच जाएंगे, जो कि आपको पता है, आप लोग भी ये जगह पेज में पहुंच जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक पार्ट है जहाँ पे इजीली लिखा है weekly activity report, ये देखिए, इसको इजीली क्लिक कर लेना। फिर देखिए यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आपके पास आ जाएगा। इसको, इसको चलिए इजीली हम लोग कर लेते हैं डेस्कटॉप मोड में, ताकि आपको समझाने में ईजी हो। ये देखिए यहाँ पे डेस्कटॉप मोड में हम लोग कर लिए। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, weekly activity डिटेल्स। यहाँ पे देखिए आपका दिया है week, semester, course, subject, topic covered, platform used, class taken, date, record lecture, link. ये सब जो है ये आप कॉलेज से अगर बोले तो कॉलेज से आपको हेल्प कर देगा कि क्या क्या आपको किस हिसाब से फिलअप करना है। जो कि एक प्रीवियस नोटिस में आप बोल सकते हैं यूनिवर्सिटी से हर एक कॉलेज को बोल दिया गया था कि स्टूडेंट्स को अगर कोई भी ज़रूरत है weekly activity report form fill up करने के लिए तो कॉलेजेस से उनको पूरा मदद किया जाएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस हो रहा है ये सब फिलअप करने में, आप इजीली डिटेल्स मांग लीजिए अपने क्लास टीचर से या फिर मेंटर से। वो लोग आपको एक बोल सकते हैं फाइल भेज देंगे, एक्सेल में हो आप बोल सकते हैं कुछ लिख के हो, पीडीएफ फाइल हो, आपको भेज दिया जाएगा। वो देख के आप इजीली ये फिलअप कर पाएंगे। तो ये हो गया। अब चलिए क्वेश्चन आता है कि कैसे आप अगर एक वीकली रिपोर्ट फिलअप कर दे तो कैसे आप उसको एडिट कर सकते हैं, कैसे आप उसको डिलीट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको इजीली देख सकते हैं आप यहाँ पे एक ऑप्शन है शो प्रीवियस डाटा, तो आपको इजीली यहाँ पे शो प्रीवियस डाटा में क्लिक करना है। देखिए आप अगर ये क्लिक कर दे तो आप देख पाएंगे जो जो चीज़ आप यहाँ पे ऑलरेडी फिलअप करके रखे हैं। तो मैंने भी बहुत सारे यहाँ पे फिलअप करके रखा है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सपोज पकड़ लीजिए पहला वाला जो है यहाँ पे ये वाला आपको एडिट करना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक्शन में जाके एडिट में क्लिक करना है। एडिट में क्लिक करने के बाद आपके सामने वो पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे ये आप फिलअप किए। इसके चलिए आप, आ, फिर से हम लोग डेस्कटॉप मोड कर लेते हैं ताकि आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाए।
डेस्कटॉप मोड कर लिए। तो देख सकते हैं ये सब मैंने ऑलरेडी फिलअप करके रखा है, तो ये सब चीज़ आप लोग अगर चाहे तो फिलअप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे अगर सपोज पकड़ लीजिए कोई एक चीज़ यहाँ पे प्लेटफॉर्म आपका जूम दे दिए, पर ये प्लेटफॉर्म आपका होगा, आप बोल सकते हैं यूट्यूब प्लेटफॉर्म, तो इसको आप इजीली इरेज करके यहाँ पे देखिए इरेज करके आप इजीली यहाँ पे यूट्यूब लिख सकते हैं अगर आपको ज़रूरत है। तो ऐसे आप इजीली एडिट करके फिर से आप यहाँ पे अपडेट डिटेल्स कर दें तो आपका अपडेट हो जाएगा। तो ऐसे आप आपका बोल सकते हैं कोई भी अगर गलती हुआ है तो आप इसको इजीली अपडेट कर सकते हैं। तो ऐसे करके आप इजीली एडिट कर सकते हैं। पर अगर आप मुझे पूछे कि कैसे डिलीट करना है कोई फाइल, तो मैं बोलूँगा डिलीट करने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप जो फाइल फिलअप किए वो अगर गलती है तो वो नेक्स्ट वाला जो क्लास है उसका हिसाब से आप इसको फिलअप कर दीजिए, क्योंकि आप इजीली एडिट कर सकते हैं। पर फिर भी अगर आपको डिलीट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, हर एक यहाँ पे जो चीज़ लिखा है इसको ईजिली आप इरेज कर दीजिए। इरेज करने के बाद आपको ईजिली यहाँ पे जो अपडेट डिटेल्स है उसमें क्लिक कर देना है, तो आपका ऑटोमेटिकली क्या है वो डिलीट हो जाएगा, वो इरेज हो जाएगा। तो आपको पता चल गया कैसे आपको एडिट करना है, यहाँ पे कैसे आपको डिलीट करना है। अगर आप कुछ भी गलत फॉर्म फिलअप कर दिए हैं weekly activity report में, तो मुझे लगा कि ये वीडियो ज़रूरी आप लोगों के लिए बनाना चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मस्त बताना। और भी अगर कुछ भी डाउट है वीकली एक्टिविटी डिटेल्स के बारे में, weekly activity report के बारे में, तो मुझे ज़रूरी कमेंट करना, मैं ज़रूरी ट्राई करूंगा आप लोगों को हेल्प करने के लिए। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको कोई भी makaut रिलेटेड अपडेट मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते, वीडियो का यही पेंट करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।